जी नमस्कार और स्वागत है आप सभी का ARUNEKHA study में, और मैं आशीष पांडे आप सबका स्वागत करता हूं। और आज हम लोग शुरू कर रहे हैं रीट एग्जाम के लिए कुछ मैथमेटिक्स क्लासेस, और ये एक सीरीज में चलेगी। और ये जो होगा ये एक तरह से समझिए कि आपके लिए क्रैश कोर्स की तरह रहेगा। इसमें मिक्स्ड क्वेश्चन आपको मिलेगा और जो रीट एग्जाम में आए हुए हैं या उसके जैसा क्वेश्चन आपको मिलेगा, और ये काफी इंपॉर्टेंट का मतलब हो जाएगा आपके लिए। बहुत ही अच्छा सेशन होगा और बहुत ही मजेदार सेशन होने वाला है, क्योंकि हर एक क्वेश्चन हम लोग शॉर्ट मेथड्स यानी ट्रिक के तरीके से सीखेंगे और समझेंगे कि कैसे सॉल्व करते हैं। मुझे पता है आपकी तैयारी हो चुकी है, लेकिन आपको लास्ट समय में क्या चाहिए, आपको कैसे प्रैक्टिस करनी है, वो सब चीज मैं इसमें बताऊंगा आपको। तो जो लोग रीट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो उनके लिए बहुत ही अच्छी क्लास होने वाली है और ये एक सीरीज में चलेगी। और हर दिन हम लोग हर एक क्लास में दस क्वेश्चन करेंगे मैथमेटिक्स के, और वो रीट एग्जाम में आए हुए होंगे या उसके जैसे क्वेश्चन होंगे या उसी के जैसे जो आ सकते हैं, इस तरीके के क्वेश्चन होंगे। तो चलिए शुरू करेंगे। जो लोग चैनल पे नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक और शेयर सभी लोग करेंगे और सपोर्ट करते रहिए। आपके सपोर्ट से ही चैनल और अच्छा काम करेगा और अच्छे अच्छे यहाँ पे कंटेंट आपको मिलेगा। तो जितना आपका सपोर्ट रहेगा उतना मुझे मोटिवेशन मिलेगा नए कंटेंट लाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। और जो सबसे पहला क्वेश्चन है वो मैं आपके स्क्रीन पर लेकर आता हूं। और पहला क्वेश्चन बहुत ही मजेदार क्वेश्चन है, क्या बताऊं क्वेश्चन। क्वेश्चन ये है कि आपके मतलब जीवन में चलने वाली चीज से जुड़ा हुआ क्वेश्चन है। आपके घर में टंकी होगा, नल होंगे, पानी भरता होगा टंकी में, फिर नल से पानी निकालते होंगे। यहाँ नल से पानी भरना है टंकी में, और टंकी की साइज दी हुई है। साइज क्या दी हुई है, तो जो गहराई है वो दो मीटर समझ लीजिए कि गहराई है, तो डेढ़ मीटर लंबाई और एक मीटर चौड़ाई है उसकी। और ये जो साइज है ये साइज बदल भी सकता है कि दो मीटर लंबाई, डेढ़ मीटर चौड़ाई और एक मीटर गहराई भी हो सकता है, इस तरीके का भी हो सकता है। और जो नल है वो नल की जो चलने की स्पीड है यानी पानी देने की जो स्पीड है वो बीस लीटर पर मिनट है, यानी एक मिनट में बीस लीटर पानी वो दे देता है नल। तो उसी नल से हमको टंकी भरना है। अब टंकी भरेंगे तो कैसे, कितना देर लगेगा, ये हमें निकालना है। तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें क्या काम करते हैं कि जो भी दिया हुआ है आपका, ये दिया हुआ है क्या साइज दिया हुआ है, तो हम क्या करेंगे कि टंकी की जो आयतन है यानी वॉल्यूम जो है वो निकालेंगे। तो जब वॉल्यूम निकालेंगे, आयतन निकालेंगे, तो ये क्या हो जाएगा, इन तीनों को गुना कर देंगे। तो गुना करेंगे तो क्या आएगा, तीन मीटर क्यूब।
और तीन मीटर क्यूब आ गया, लेकिन हमारे पास तो लीटर वाली बात है कि भैया लीटर में पानी भर रहा है। तो आप लोग जानते होंगे कि एक मीटर क्यूब जो होता है वो एक हजार लीटर के बराबर होता है। नहीं जानते हो तो इसको लिख के रख लीजिए, दिमाग में बैठा लीजिए कि ये होता है। तो ठीक है, एक मीटर क्यूब बराबर एक हजार लीटर होता है, तो जो इसकी आयतन हो जाएगी लीटर में क्या हो जाएगी, तीन हजार लीटर हो जाएगी। अब तीन हजार लीटर हो गई तो टाइम निकालना है। तो आप लोग जानते होंगे कि जो टाइम निकालते हैं तो टाइम कैसे निकालेंगे, अगर एक मिनट में बीस लीटर, देखिए कहाँ है यहाँ पे, हाँ बीस लीटर भरने के लिए कितना देर लग रहा है, एक मिनट लग रहा है। ठीक है, तो एक लीटर भरने में कितना देर लगेगा, एक बटा बीस मिनट लगेगा। तो वहीं तीन हजार लीटर अगर भरना होगा तो क्या हो जाएगा, एक बटा बीस गुना तीन हजार। तो ये जीरो से जीरो कैंसिल, और ये दो से अगर काटे तो ये हो जाएगा डेढ़ सौ मिनट। कितना हो जाएगा, तो डेढ़ सौ मिनट हो गया, डेढ़ सौ मिनट। अच्छा, एक घंटे में कितना मिनट होता है, तो एक घंटे में होता है साठ मिनट। कितना होता है, साठ मिनट। तो साठ मिनट हो गया। दो घंटे में कितना मिनट होगा, एक सौ बीस मिनट। ठीक है, और वहीं दो घंटे और आधा घंटा और जोड़ ले यानी ढाई घंटा कर ले तो क्या होगा, आधे घंटे में कितना मिनट होता है, तीस मिनट, तो डेढ़ सौ मिनट हो जाएगा। इसका मतलब जो होगा, जो समय लग रहा है वो क्या है, दो घंटा तीस मिनट समय यहाँ पे लग रहा है। समझ गए आप बात को। अगर डेढ़ सौ मीटर डेढ़ सौ मिनट है तो आप भाग लगा दीजिए, भाग भी लगा सकते हैं ऐसे साठ से, डेढ़ सौ लिख दिए, साठ से भाग लगा रहे हैं क्योंकि साठ मिनट का एक घंटा होता है, तो भाग लगा देंगे, दो कर देंगे एक सौ बीस, बचा यहाँ पे तीस, यानी दो घंटा तीस मिनट आपका इसका समय लग रहा है। तो ये हमारा ऑप्शन नंबर जो डी है ये सही हो जाएगा आंसर। उम्मीद करता हूं आप लोग समझ गए होंगे। ये चीज आप लोग जरूर याद रखिएगा, ये वाला ये याद रखिए, इससे क्वेश्चन इस तरीके के आते हैं एग्जाम में। ये भी क्वेश्चन आया हुआ है दो हज़ार इक्कीस के पेपर में ही आया है। चलिए बढ़ते हैं अब अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। जो अगला क्वेश्चन है, अरे वाह, ये भी कमाल का क्वेश्चन है, बहुत ही लाजवाब प्यारा सा क्वेश्चन है। चलिए इसे भी सॉल्व करते हैं। देखिए यहाँ पे क्या बोल रहा है कि एक फिगर बनाई हुई है और जो ओपी है, ये वाली लाइन जो ये ये और ये जो लाइन है यहाँ से यहाँ तक की लाइन जो है, इसको बोल रहा है ये पैरेलल है किसके, आर और एस के।
आर और एस के। पैरेलल का मतलब क्या है? समांतर, मतलब कि जो ये चल रहा है, ये लाइन चल रहा है, इसी के समांतर एक ऊपर की लाइन भी चल रही है। जैसे मान लीजिए ये हो गया, ये समांतर, ट्रेन की पटरी समझ लीजिए, ट्रेन की जो दोनों पटरियां होती हैं वो समांतर होती हैं, वो क्या होती है? पैरेलल होती है, कहीं टेढ़ा मेढ़ा नहीं होता है। ये कभी जाके एक जगह जुड़ेंगे नहीं, ये चलते चले जाएंगे, ये कभी जुड़ते नहीं है। इसमें अगर थोड़ा भी टेढ़ा हो गया तो ये जाके कहीं ना कहीं जुड़ जाएगा, ठीक है। तो ये जुड़ता नहीं है, ये पैरेलल होता है, समांतर होता है। तो वही बोल रहा है जो ओपी है वो आरएस के समांतर है, ठीक है। और जो एंगल बन रहा है, जो कोण बन रहा है ओ पी और क्यू के बीच में, वो है सौ डिग्री का, ठीक है। वो क्या है? सौ डिग्री का है। और वही बता रहा है कि जो क्यू आर और एस के बीच जो कोण बन रहा है वो बन रहा है एक सौ चालीस डिग्री का। तो हमें क्या बताना है? हमें बताना है पी, क्यू और आर के बीच के ये वाला जो एंगल है, ये हमें ये वाला कोण बताना है कि कितना है ये, ठीक है। चलिए बता देंगे, इसमें क्या है, छोटा सा क्वेश्चन है, कितना बड़ा क्वेश्चन है, एक छोटा सा बस फिगर ऐसे ऐसे कर दिया है। अब इससे हम थोड़ी डर जाएंगे, हम तो डरने वाले हैं नहीं। चलिए सॉल्व करते हैं इसको भी। तो जो बात ये बोल रहा है कि अगर अगर यहां से एक लाइन हम खींचते हुए यहां तक ले जाएं, यहां तक ले गए, और एक लाइन यहां से खींचते हुए हम यहां लेकर गए, समझिए कि ये सब पैरेलल है। यहाँ पे हम मान लीजिए इसको लिख दिए टी, इसको लिख दिए यू, ये सब क्या है? पैरेलल ही है, जितने हैं वो सब पैरेलल हैं, ठीक है। तो यहाँ एक लाइन ये खींच दीजिए, ये आर और क्यू का एक्सटेंड कर दिए, बढ़ा दिए इधर। तो जो यहाँ पे जो एंगल मिलेगा हमें, ये वाला जो एंगल मिलेगा वो इसके बराबर हो जाएगा, एक सौ चालीस के बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो एंगल होगा, ये सीधी रेखा एक हो जा रही है, और सीधी रेखा जो होती है वो एक सौ अस्सी डिग्री एंगल का होता है, और यहाँ पे जो है ये एक सौ चालीस है, तो बचा हुआ क्या हो जाएगा? चालीस डिग्री का हो जाएगा, चालीस डिग्री ये हो गया, ठीक। अब हमें निकालना होगा क्या, तो ये वाला यहां से हम इधर खींच देते हैं एक लाइन, ये P और Q को बढ़ा देते हैं। तो ये जब बढ़ा रहे हैं तो यहां से यहां तक का जो एंगल मिल रहा है, यहां से यहां तक, रुकिए पेन मुझे बदल लेने दीजिए क्योंकि पहचान में आएगा। मैं पेन का कलर कर देता हूं यहाँ पे, एक मिनट ब्लू कर देता हूँ। हाँ आइए इधर। अब यहां से यहां तक का जो एंगल होगा वो कितना होगा, इसके बराबर होगा, तो सौ डिग्री, ठीक। तो ये हो गया सौ डिग्री। तो फिर ये जो सीधी रेखा बन रही है यहाँ पे, ये भी तो एक सौ अस्सी डिग्री का बनाएगा कोण। तो एक सौ अस्सी जब ये हो गया, सौ यहाँ पे हो गया, तो ये बचा हुआ क्या हो जाएगा, अस्सी।
अस्सी डिग्री का हो गया। अब फिर से मुझे एक पेन चेंज करने दीजिए। अब नया पेन हम कौन सा ले, चलिए ले लेते हैं हम, क्या ले, हरा लेकर देखे कैसा चल रहा है। हाँ चलिए हरा ठीक है। अब आते हैं हम इस वाली लाइन पे, ये वाली लाइन आते हैं, ये वाली लाइन, ठीक है। ये भी एक सीधी रेखा हो गई, ठीक है, एक सीधी रेखा, यानी इस पे भी जो एंगल बनेगा एक सौ अस्सी डिग्री का एंगल होगा, जो कोण होगा एक सौ अस्सी डिग्री का होगा। तो एक सौ अस्सी डिग्री का ये होगा और अस्सी हमको यहाँ मिल गया है, चालीस हमको यहाँ मिल गया है, बीच का बचा हुआ हिस्सा निकालना है हमें। तो अस्सी और चालीस कितना हो जाएगा, एक सौ बीस। तो एक सौ बीस इसमें से घटा दीजिए आप, तो बचा कितना, तो साठ डिग्री बचा। तो आपका जो आंसर होगा इसमें साठ डिग्री आंसर हो जाएगा, यही सही जवाब होगा। कैसे किया मैंने, जो भी लाइन है उनको बढ़ा दिया, बढ़ाने के बाद उसमें एक सौ अस्सी वाला रिलेशन बना दिया और उसी हिसाब से मैंने कैलकुलेट करके निकाल दिया। बहुत ही आसान है, बस दिमाग हल्की सी लगानी होती है। ये थोड़ा सा दिमाग लगाने वाला क्वेश्चन था, थोड़ा सा, ठीक है। चलिए पढ़ते हैं, उम्मीद करता हूं आपको समझ आ गया होगा। बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। हाँ, अगर समझ नहीं आया होगा तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे भी भेज सकते हैं क्वेश्चन, या टेलीग्राम पे भी भेज सकते हैं। सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन में भी पड़ी है और अबाउट सेक्शन, चैनल के अबाउट सेक्शन में भी लिंक पड़ा हुआ है। आप लोग कहीं से भी जाके मेरे पर्सनल आईडी पर भी आप लोग भेज सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपको बता दूंगा। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। जो अगला क्वेश्चन है ये भी बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है भाई, अच्छा सा क्वेश्चन ये भी है। ये क्वेश्चन क्या बोल रहा है, a cylinder of height four centimetre is formed after folding. मतलब क्या हो रहा है कि फोल्डिंग अ रेक्टेंगुलर पेपर, यानी एक रेक्टेंगुलर कागज ले लेते हैं, जैसे कोई भी एक रेक्टेंगुलर कागज ले लेते हैं और कागज कहाँ से लें, मान लीजिए ये एक मेरे पास एक कागज है, ठीक है, रेक्टेंगुलर कागज है और ये दो फोल्ड में है, तो इसको छोड़िए पहले। अब इसको गोल ना घुमा के मैं ऐसे ही कर देता हूँ, गोल ऐसे बना देता हूँ, ठीक है। एक सिलेंडर की तरह बन गया, देखिए आप लोग, गोल सिलेंडर की तरह एक हो गया, ठीक है। ये सिलेंडर की तरह एक, समझिए कि सिलेंडर की तरह हो गया, हुआ तो नहीं है लेकिन समझिए कि सिलेंडर की तरह हो गया। अब बना दिए। अब बोल रहा है कि इसका कर्व्ड सरफेस एरिया क्या होगा, कर्व्ड सरफेस एरिया जो होगा वो क्या होगा। चलिए, जो पेपर की लंबाई चौड़ाई दी हुई है वो दी है बाईस सेंटीमीटर और चार सेंटीमीटर, और सिलेंडर की जो हाइट है वो चार सेंटीमीटर है। इसका मतलब क्या हुआ कि हम लोग जो लेंथ है उसको फोल्ड किए हैं, ठीक है, जो लेंथ है उसको फोल्ड किए हैं। जैसे मान लीजिए कि ये चार सेंटीमीटर का है और ये बाईस सेंटीमीटर का है, ठीक है, ये चार सेंटीमीटर का है, ये बाईस सेंटीमीटर का है। तो हम लोग जो फोल्ड किए हुए हैं ये इधर से किए हुए हैं ऐसे, ठीक है, इस तरीके से फोल्ड किए हैं उसको।
क्योंकि जब फोल्ड कर देंगे तो ये क्या हो जाएगी, इसकी हाइट क्या हो जाएगी, चार सेंटीमीटर हो जाएगी, ठीक है, और ये बाईस सेंटीमीटर का ये गोला बन जाएगा ये, ठीक। तो इसका कर्व्ड सरफेस एरिया ये पूछ रहा है कि कर्व्ड सरफेस एरिया क्या हो जाएगा, ठीक। चलिए निकाल देते हैं कर्व्ड सरफेस एरिया। कैसे निकालते हैं आप लोगों को पता होगा, आप लोगों को पता होगा तो बताइए जल्दी से। होता क्या है कर्व्ड सरफेस एरिया हम लोग कैसे निकालते हैं, तो वो हम लोग निकालते हैं इसके साइड वाला, जो आपको ये दिख रहा है ये वाला पोर्शन हम लोग इससे हम लोग निकालते हैं, ठीक है। ये ये वाला बोलते हैं कर्व्ड सरफेस एरिया, इसको क्या बोलते हैं, कर्व्ड सरफेस एरिया, ठीक है, इसी को बोलते हैं हम लोग कर्व्ड सरफेस एरिया। तो इसको जब हम निकालेंगे तो ये किससे बना है, ये पेपर से बना हुआ है और पेपर को ही लपेट के बनाए हुए हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि जो ये पेपर की एरिया होगी वही इसकी कर्व्ड सरफेस एरिया हो जाएगी, जो पेपर की एरिया होगी वही इसकी कर्व्ड सरफेस एरिया हो जाएगी। तो पेपर की एरिया आप लोग निकाल लीजिए, कितना हो जाएगा, अट्ठासी सेंटीमीटर, यानी बाईस गुना बाईस कर दीजिए। आ गया भाई मेरा पेन, तो भाई हाँ यहाँ पे है, ये बाईस गुना बाईस कर दीजिए गुना, ये क्या हो जाएगा अट्ठाईस अट्ठासी सेंटीमीटर। तो ये हो जाएगा आपका आंसर। सिंपल सा क्वेश्चन है। तो चलिए बढ़ते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, और अगला क्वेश्चन जो है वो आपके सामने, ये भी बड़ा अच्छा क्वेश्चन है भाई, रीट एग्जाम में अच्छे क्वेश्चन आते हैं, मजेदार क्वेश्चन आते हैं। चलिए इस क्वेश्चन को पढ़ते हैं। लिखा है बीस मीटर लंबी, पांच मीटर ऊंची और पचास सेंटीमीटर मोटी दीवार। अच्छा, बीस सेंटीमीटर लंबी, पचास पांच सेंटीमीटर ऊंची और जो मोटाई है वो पचास सेंटीमीटर है, जिसमें दो दरवाजे दो मीटर और डेढ़ मीटर के माप के और एक जो है, एक मिनट, जिसमें दो दरवाजे लगाए जा रहे हैं जिसकी लंबाई और चौड़ाई जो है वो दो मीटर और डेढ़ मीटर है, ठीक। और बनाने में पच्चीस सेंटीमीटर गुने सोलह सेंटीमीटर गुने दस सेंटीमीटर माप की ईंट, कितनी ईंटें की आवश्यकता होगी। अच्छा ठीक है, बना देंगे हम लोग, इसमें क्या दिक्कत है। चलिए, तो इसमें हमें करना क्या होगा, करना ये होगा कि जो दीवार है, हम लोग दीवार की जो आयतन होगी वो हम लोग निकालेंगे। क्यों? क्योंकि जो पूरी दीवार की आयतन है वो निकाल लेंगे। उसके बाद क्या करेंगे कि ये जो दरवाजा है उस लंबाई चौड़ाई और ये दीवार की मोटाई के बराबर का आयतन निकाल के निकाल देंगे, मतलब उससे घटा देंगे उसमें से। और घटाने के बाद, क्योंकि जब दीवार हम लोग बनाते हैं, दीवार बनाएंगे तो जहां दरवाजा देना होता है वहां तो पूरी दीवार की मोटाई खत्म हो जाती है और उतना जगह छोड़ देते हैं, तो उतना हम लोग घटाएंगे उतना स्पेस, तो घटा के उसके बाद ईंट की जो आयतन होगी उससे हम लोग क्या करेंगे, भाग दे देंगे। तो चलिए हम लोग करते हैं सॉल्व इसको भी।
तो क्या है इसमें, और जो भी है मीटर सेंटीमीटर का ध्यान रखना होगा इसमें। तो हम लोग ऐसा करते हैं कि जो मीटर है उसको सेंटीमीटर में बदल दे या ना बदले, आप लोग बताइए। चलिए फिलहाल नहीं बदलते हैं, ठीक है, फिलहाल नहीं बदलते हैं हम लोग, बिना बदले काम करते हैं। तो बीस मीटर है और फिर पांच मीटर है और पचास सेंटीमीटर को क्या लिखेंगे, जीरो पॉइंट पांच लिखेंगे। तो ये क्या आ जाता है इसमें हमारा, इसमें आ जाएगा, ये हो जाएगा पच्चीस और दो पचास और पचास का हो जाएगा पांच, तो ये हो जाएगा आपका पचास। मेरे समझ से तो यही होना चाहिए। तो देखिए पचास मीटर क्यूब इसका ये हो जाएगा आयतन, ठीक है, पचास मीटर क्यूब इसका हो जाएगा आयतन। और अब दरवाजे का जो एरिया है, दरवाजे का जो हिस्सा है उसको हमको निकालना है। दरवाजे का जो एरिया हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, दो गुना डेढ़, यानी ये कितना हो जा रहा है तीन मीटर स्क्वायर। लेकिन हमको तो पूरा आयतन निकालना है, तो वो जो मोटाई है पचास सेंटीमीटर वाली वो भी हटाना पड़ेगा, तो वो भी यहाँ पे हम लोग गुना करेंगे जीरो पॉइंट पांच मीटर से, तो ये कितना हो जाएगा वन पॉइंट फाइव मीटर cube. लेकिन दो दरवाजा है, एक नहीं है, तो दो दरवाजे का क्या हो जाएगा, फिर इसमें क्या करेंगे हम लोग दो से गुना कर देंगे, तो ये क्या हो जाएगा तीन मीटर क्यूब। अब इतना हम लोग एरिया मतलब इतना हम लोग आयतन हम उसको निकाल के हटा दे रहे हैं, दीवार से हटा दे रहे हैं, इतने में हमको दीवार की ईंटें ऊंटें नहीं लगने वाली हैं। तो अब कितना बचा हमारा, कितने में ईंट लगने वाली है, तो पचास माइनस तीन यानी सैतालीस मीटर क्यूब में हमारा ईंट लगने वाला है। चलिए पेन बदल लेता हूँ क्योंकि बहुत हल्का दिख रहा है ये ग्रीन वाला, कर देता हूँ रेड, रेड में थोड़ा मजा आता है। चलिए तो अब सैतालीस मीटर क्यूब मोट मतलब आयतन वाली आपके पास दीवार है, उसमें हमको ईंट लगाना है, तो सैतालीस ऊपर लिख दिए। अब गुना नीचे ऐसे लिखते हैं, पच्चीस सेंटीमीटर है, सोलह सेंटीमीटर है, दस सेंटीमीटर है, लेकिन ये जो है ये मीटर क्यूब में है और ये सब सेंटीमीटर में, तो इन सब को हम लोग क्या करते हैं मीटर में चेंज कर देते हैं। तो सौ से भाग देना पड़ेगा सब में, तो इनके नीचे में जो भाग देंगे हम वो क्या होता है ऊपर में जाके गुणा हो जाता है। तो यहाँ ऊपर में हो गया ये एक जीरो एक जीरो काट दिए, ये पच्चीस जो है यहाँ से चार बार में कट गया, और ये चार सोलह को चार बार में काट दिया, और फिर ये चार जो है ये पच्चीस को काट दिया यहाँ पे। अब आपको करना क्या है, पच्चीस और सैतालीस का गुना करना है। पच्चीस और सैतालीस का गुणा करिएगा तो क्या आएगा आपका, तो पच्चीस और सैतालीस, तो एक तरीके से समझिए कि पच्चीस और सैतालीस का गुना करेंगे हम तो इसको आ गया मेरा कर्सर, सैतालीस गुणे सौ बटा चार कर देते हैं, थोड़ा मुझे आसान लगता है। तो सैतालीस सौ बटा चार, अब यहाँ पे भाग दे दिए तो चार से चार एक बार, फिर ये सात आया तो एक बार, तीन बचा तीन और जीरो कितना हो जाएगा, तो सात से अट्ठाईस, दो और जीरो यानी पाँच, ये आ रहा है मेरा इसमें। लेकिन कहीं एक जीरो छूटा है, ये वाला जीरो, ये वाला जीरो जो छूटा है तो यहाँ पे एक जीरो हमको लगाना पड़ेगा, एक जीरो इधर बढ़ाना पड़ेगा और एक जीरो यहाँ पे, यानी जो हमको ईंटों की आवश्यकता होगी वो होगी ग्यारह हजार सात सौ पचास, ग्यारह हजार सात सौ पचास ईंट की हमें जरूरत होगी। चलिए बढ़ते हैं अब अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। उम्मीद करता हूं ये समझ गए होंगे आप। तो अब जो क्वेश्चन है ये भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, बड़ी अच्छा क्वेश्चन है। इसमें क्या है कि एक कोई भाई साहब है पी, अब पी से कुछ भी हो सकता है, वो पांडे जी भी हो सकते हैं जो कि इधर दिख रहे हैं आपको, और पी से प्रसाद जी भी हो सकते हैं, पी से कुछ भी हो सकता है, भाई प्रसिद्ध कृष्णा भी हो सकते हैं, नहीं उनका नहीं करेंगे हम लोग, भाई क्रिकेटर भाई साहब बहुत हैं। हाँ चलिए, यहाँ पी से कुछ भी हो सकते हैं, तो कोई भी है, मान लीजिए आपके साथ है कोई प्रेम जी हो गए। चलिए जो प्रेम जी हैं वो एक लोन लेते हैं बैंक से या कहीं से भी नौ हजार रुपए की, और लेते कितने के लिए है, तो दो साल और आठ महीने के लिए साधारण ब्याज के दर पे ले रहे हैं। और कितने परसेंट पे ले रहे हैं, तो आठ दशमलव पांच परसेंट पे ले रहे हैं, ठीक है। तो चलिए समय कितना ले रहे हैं, ये दो वर्ष आठ महीने का क्या मतलब हो गया कि दो साल प्लस आठ बटा बारह, इसको साल में बदल रहे हैं तो ये क्या हो जाएगा, वही हो जाएगा। तो इसका मतलब ये हो जाएगा आपका इतना साल, और इसको कर दे तो आठ बटा तीन साल हो जाएगा। आप लोग करके देख लीजिए, महीने को हमने साल में बदल के पूरा साल बना दिया उसको, ठीक। तो ये हो जाएगा आठ बटा तीन साल में ये पैसा लौटाएंगे, ठीक है। दर जो है इनका क्या है, आठ दशमलव पांच परसेंट, ये जो इनका रेट है, ठीक है, यही इनका क्या है तो दर है, ठीक। चलिए, और प्रिंसिपल जो है यानी जो सूद लिए हुए हैं वो ये लिए हुए हैं। चलिए इनका हम लोग ब्याज निकालते हैं। ब्याज निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा नौ हजार गुणा, और ये गुणा जो कर रहे हैं यहाँ पे एक जोड़ आठ दशमलव पांच गुना आठ बटा तीन और ये सौ, ऐसे कर देते हैं। ऐसे क्यों कर रहे हैं, तो फाइनल अमाउंट जब भी हमको निकालना होता है, अगर ब्याज निकालना होता तो ये वाला चीज नहीं रखते, ठीक है, ये वाला चीज नहीं रखते। लेकिन अगर अमाउंट निकालना है, आपको पूरी की पूरी राशि जो लौटानी है वो निकालना है, तो एक जोड़ यहाँ पे हम कर देते हैं। क्यों, वो भी आप लोग जानते होंगे, क्योंकि नौ हजार से फिर उसमें जोड़ना रहता है ब्याज को, इसलिए हमने यहाँ पे इस तरीके से किया है। ये एक तरह की ट्रिक है। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो नौ हजार गुणा ये करें तो कितना हो जाएगा, ये एक तरीके से देखिए तो ये हो जाएगा आपका, अगर इस तरीके से ना करें तो इस तरीके से बहुत बड़ा कैलकुलेशन होने वाला है, तो इसको हटाइए, ठीक है, और सिंपल सा ही करते हैं, ये कैलकुलेशन ज़्यादा हो जाएगा इसमें तो थोड़ा उस तरीके से नहीं करते हैं। चलिए ये हो गया, दो जीरो से दो जीरो कट गया, ये एक जीरो इस दशमलव को हटा देगा और ये जो तीन है ये तीन बार में काट देगा, तो ये कितना हो जा रहा है, आप लोग इसको गुना कीजिए, ये हो जाएगा, गुना करने के बाद ये हो जाएगा दो हजार चालीस। ये हो गया आपका, क्या हो गया, तो ये हो गया ब्याज, क्या हो गया, ये हो गया ब्याज, ठीक। अब हमें पूरा राशि निकालनी है तो क्या करते हैं, ब्याज जोड़ क्या कहते हैं सूद जो है वो कर देते हैं, जो अमाउंट है वो कर देते हैं, ठीक। तो वो करेंगे तो इसमें कितना हो जाएगा, नौ हजार जोड़ दो हजार चालीस, तो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा इसमें आंसर, ये हो जाएगा आपका आंसर, ठीक है। तो चलिए समझ गए होंगे आप भी, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन भी है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत ही शानदार सा क्वेश्चन है। और थोड़ा सा आप टाइम दीजिए, मैं लगा दूं आपका ये चार्जर, क्योंकि लैपटॉप हो गया है डिस्चार्ज। और भाई साहब आ जाओ इधर से, और तुम भाई लग जाओ, हाँ यार लग गए। चलिए चलिए ये भी क्वेश्चन है बहुत अच्छा। इसमें बात यह है कि इंग्लिश में यहाँ लिखा हुआ है, हिंदी में यहाँ लिखा हुआ है और ऑप्शंस आपके यहाँ पे दिए हुए हैं। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। अब बोल क्या रहा है कि दिए गए चित्र में रेखाएं ए बी और सी डी, ए बी रेखा है और एक सी डी रेखा है। ये देखिए ए बी है यहाँ से यहाँ तक और सी डी है यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। बिंदु ओ पर प्रतिच्छेद करती हैं, यानी इंटरसेक्ट करती हैं, यानी आ, क्या कहते हैं, एक दूसरे को भेद के जाती हैं, ठीक है। तो ये बिंदु जो है वो ये रहा, बिंदु ओ रहा ये वाला, ठीक है। चलिए बढ़िया से एक बन गई। हाँ, अब क्या बोल रहा है कि जो ओ ई है, ओ ई, ओ ई ये वाला, ठीक है, और ओ एफ ये वाला, ये क्या कर रहे हैं, एंगल बी ओ डी और सी ओ बी के समद्विबाहु समद्विभाजक है। समद्विभाजक किसके हैं, तो ओ ई जो है ये है किसके, बी ओ और डी के, मतलब इसको ये बीच बीच में ये मतलब जो कोण है इसमें उसको आधा आधा बांट रहा है। तो या, अगर यहाँ पे पच्चीस है तो ये भी क्या हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा, ये इसके कहने का मतलब है। उसी तरीके से बोल रहा है सी ओ और बी, इसको जो है ये ओ एफ बीच से काट रहा है, ओ एफ बीच से काट रहा है, तो जो ये एंगल जो होगा, मान लीजिए ये एंगल ए है तो ये भी जो एंगल होगा वो होगा क्या, ए हो जाएगा, ठीक है। ये इसका कहने का मतलब है। चलिए, तो पूछ क्या रहा है ये सी ओ एफ यानी एंगल ए ही हमको इसमें निकालना है। चलिए, जैसे मैंने आपको बताया था कि एक सीधी रेखा पकड़िए, एक सीधी रेखा पकड़े। अब सीधी रेखा पे क्या होता है, एक सौ अस्सी डिग्री का एंगल बनता है। सीधी रेखा पे क्या होता है, एक सौ अस्सी डिग्री का एंगल बनता है। तो ये सब हम जोड़ देंगे तो क्या क्या है इसमें, पच्चीस जोड़ पच्चीस जोड़ ए जोड़ ए, और ये किसके बराबर है, तो एक सौ अस्सी के बराबर है। तो पच्चीस पच्चीस पचास हो गया और ए जो हो गया ये टू ए हो गया एक सौ अस्सी। अब टू ए बराबर क्या हो जाएगा, एक सौ तीस, क्योंकि पचास उधर ले जाके क्या किए, घटा दिए, तो ए हमारा क्या आ जाएगा पैंसठ। तो पैंसठ आपका इसमें आंसर हो जाएगा, ये सही आंसर हो गया। मैंने क्या बताया था, सिंपल से एक सीधी रेखा पकड़िए और उस पर निकाल लीजिए आप, ये इसमें कहानी है। ये सब टर्म आपको ध्यान रखना है। ये क्या है, समद्विभाजक, मतलब सम मतलब बराबर बराबर, द्वि मतलब दो, भाजक मतलब बांट रहा है, ठीक है। समद्विभाजक मतलब समझ गए होंगे, इंग्लिश में इसको बोलते हैं बाइसेक्टर ये, ठीक है। तो चलिए अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं अगला क्वेश्चन। अरे वाह, ये भी क्वेश्चन अच्छा सा है। In a school under Shramdaan camp twelve students clean for seven hours. If equal part needs to be cleaned in six hour then how many students will be required. मतलब एक विद्यालय में शिविर लगती है जिसका नाम है श्रमदान, एक शिविर है, उसके अंतर्गत जो बारह छात्र हैं सात साठ सात घंटे में, बारह छात्र सात घंटे में सफाई करते हैं, तो उतना ही सफाई, उतना ही एरिया की सफाई करने करना है छह घंटे में, तो कितने छात्र की आवश्यकता होगी, ठीक है। तो इसमें क्या करते हैं हम लोग कि ऐसे इसमें कर, करना क्या होता है कि गुणा करके भाग करना हो रहता है। जैसे हम लोग क्या करते हैं, M one D one H one upon W one बराबर M two D two H two upon W two. ये आप लोग एक याद रखिएगा तरीका। एम से क्या होता है, एम से होता है मैन, मैन या वुमेन जो समझिए, मतलब आदमी। डी से क्या होता है तो डे, कितने दिन। एच से क्या होता है आवर, ठीक है। डब्ल्यू से क्या होता है वर्क, ठीक है। ये चीज आप लोग ध्यान रखिएगा। अब M one D one H one W one एक साथ, M two D two H two upon D two W two अलग एक जगह, ठीक, ये करना होता है। तो यहाँ पे इसी में हम लोग रखेंगे, ठीक है, इसी में रख के हम लोग सॉल्व करेंगे। एम वन क्या है, पहला पहला जो केस दिया है उसमें कितने आदमी है, तो बारह छात्र हैं।
कितना दिन लग रहा है, एक ही दिन का काम है तो एक लिख देते हैं इसमें। घंटे कितने लग रहे हैं, सात घंटे लग रहे हैं, ठीक। काम कितना हो रहा है, समझिए कि जो भी काम है एक ही काम है, उसको एक ही काम को हम लोग मान लेते हैं, तो ये एक काम मान लेते हैं कि जो है सफाई वाला एक ही काम है, उसको ज्यादा नहीं करते हैं छेड़छाड़। अब एम टू क्या है, एम टू हमें नहीं पता है, ये निकालना है। डी टू क्या है, एक ही दिन का काम है और एक दिन में कितने घंटे, तो छह घंटे, चलिए छह लिख दिए। और काम क्या है, वही एक काम जो था वही सेम काम है, ठीक। अब इसमें हमको एम टू निकालना है तो क्या करेंगे, एम टू बराबर क्या लिखेंगे, ये बारह गुने सात हो जाएगा, एक एक को हटा दीजिए और इधर छह आके यहाँ पे डिवाइड हो जाएगा, यानी ये दो से डिवाइड हो गया और ये हो जाएगा चौदह, ठीक है। चौदह इसमें जो होगा आंसर हो जाएगा इसका सही से, यानी चौदह लड़कों की जरूरत पड़ेगी इसमें, ठीक है। चौदह लड़कों की क्या होगी, जरूरत पड़ेगी, तब जाके ये काम पूरा हो जाएगा। दूसरे तरीके से आप लोग कर सकते हैं, जैसे सात घंटे में बारह लड़के, तो एक घंटे में कितने लड़के काम कर रहे हैं, एक एक घंटे में काम अगर काम पूरा करना होगा तो कितना लगेंगे, तो अगर सात घंटे में बारह लड़के सात घंटे में काम कर रहे हैं तो एक घंटे में अगर पूरा काम करना होगा तो ज्यादा लोग लगेंगे, यानी बारह गुने सात लग जाएंगे। फिर छह घंटे में अगर वही काम करना होगा तो कम ही लोग लगेंगे, तो छह से डिवाइड कर देंगे। इस तरीके से भी आप सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन ये एक तरीका मेरा जो है, ये मेथड बड़ा अच्छा लगता है मुझे, ये वाला। देखिए आंसर जो है इसमें ये नहीं है, ये वाला है, ठीक है। ये मैं मेथड का बता रहा हूँ, ये बहुत अच्छा मेथड है कि आप लोग ऐसे क्वेश्चन में कर सकते हैं इसको। पढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, और बढ़िया सा प्रॉफिट लॉस का क्वेश्चन आ गया आपके पास। बोल रहा है कि एक वस्तु दस प्रतिशत लाभ से विक्रय मूल्य तीन सौ तीस रुपए पर बेची जाती है, उस वस्तु का क्रय मूल्य क्या है। तो मान लीजिए कि उसका जो क्रय मूल्य है अगर सौ रुपए होता तो जो विक्रय मूल्य होता वो क्या, मतलब मान लीजिए जैसे हमने ये कलम है मेरे पास सौ रुपए में खरीदा और इस पे सौ रुपए पे दस रुपया हमने फायदा लिया, दस रुपया क्या लिया, फायदा लिया, और दस रुपया फायदा लेके मैंने आपको बेच दिया, यानी एक सौ दस रुपए में बेचूंगा। वही बात है, अगर मान लीजिए कि एक सौ दस रुपए में बेची गई चीज है और उसकी जो वैल्यू यहाँ पे बन रही है वो है तीन सौ तीस रुपए। कितनी, तीन सौ तीस रुपए। एक सौ दस जो यहाँ हमने बनाया था यूनिट इसका, वो उसकी वैल्यू क्या हो रही है इसमें तीन सौ तीस हो रही है। तो सौ का हमें निकालना है, क्योंकि हमने इसका क्या माना था, क्रय मूल्य सौ माना था, तो सौ की वैल्यू निकालेंगे वहां पे हम, तो सौ की वैल्यू निकालेंगे तो ये क्या हो जाएगा तीन सौ तीस बटा एक सौ दस गुना सौ, और ये हो जाएगा तीन, यानी तीन सौ, तीन सौ इसका सही जवाब हो जाएगा। कितना छोटा सा क्वेश्चन था। इस तरीके से आप लोग सॉल्व कर सकते हैं जल्दी जल्दी क्वेश्चन। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। ये भी बड़ा अच्छा सा क्वेश्चन है।
यदि बारह दर्जन पेनों का मूल्य सात सौ बीस रुपए है तो पच्चीस पेन का मूल्य क्या होगा? अरे भैया बारह पेन, बारह का है सात सौ बीस, तो एक बारह दर्जन बोला है यानी बारह गुने बारह हो जाएगा। ध्यान रखिएगा बारह दर्जन, एक दर्जन में बारह पीस होता है, तो बारह गुने बारह यानी एक पेन का हो जाएगा सात सौ बीस बटा बारह गुने बारह। हमें निकालना है पच्चीस का, तो सात सौ बीस गुने पच्चीस बटा बारह गुने बारह, तो ये बारह और बारह यहाँ से काटे तो ये हो जाएगा साठ, और ये अगर करें यहाँ पे चार से ये बारह, ये हो जाएगा पाँच, एक मिनट रुक जाइए, पच्चीस पेनों का मूल्य पूछ रहा है ना, और बारह दर्जन पेनों का बोल रहा है, तो बारह ये हो जाएगा बारह पच्चीस साठ होता है, बारह पच्चीस क्या होता है साठ, यानी एक सौ पच्चीस इसका आंसर हो जाएगा। एक मिनट, बारह बारह छह बहत्तर जीरो साठ, हाँ एक सौ पच्चीस इसमें आंसर हो जाएगा, ये वाला आंसर हो जाएगा इसमें, ठीक है। मतलब बारह दर्जन पेनों का जो मूल्य है सात सौ बीस है, पच्चीस पेन का हम निकाल दीजिए। बारह दर्जन का मतलब क्या हुआ, बारह गुने बारह यानी एक सौ चौवालीस पेन थे, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अब अगले क्वेश्चन की तरफ। उम्मीद करता हूँ ये समझ गए होंगे आप। अगला क्वेश्चन है कि the average weight of five students in forty K G, average student है वेट है जो पांच स्टूडेंट का चालीस किलो है, और उसमें से क्या होता है एक छात्र निकल के भाग जाता है, अपने घर भाग गया, अब उसको आप पकड़ नहीं पाए, क्लास से भाग गया, क्लास छोड़ के भाग गया, मतलब क्लास बंक कर दिया, अब क्लास छोड़ के भाग गया वो, अब क्या हो जाएगा, और उसकी जो वेट थी पचास किलो थी, मतलब मेरे बराबर, क्योंकि है नहीं मेरा पचास ज्यादा है, चलिए पचास किलो, अब छोड़ के भाग गया तो शेष बचे छात्रों का औसत भार क्या होगा? तो भैया औसत क्या होता है, औसत क्या होता है कि जो पूरा जो जोड़ करते हैं, योग जो होता है, जो योग रहता है उसमें हम लोग संख्या से भाग दे देते हैं। किससे? तो संख्या से हम लोग भाग दे देते हैं, तो क्या निकल जाता है, औसत निकल जाता है, औसत निकल जाता है इसमें। तो उसी तरीके से अगर पांच बच्चों का हमको पूरे उनके वेट का, उनके भार का योग निकालना होगा तो हम क्या करेंगे, औसत में क्या उतने से गुना कर देंगे। तो चालीस औसत है तो पांच से गुना कर दिए तो ये क्या आ जाएगा, चालीस औसत है पांच से गुना कर दिए तो दो सौ हो जाएगा। ये दो सौ पूरे लड़कों का, मतलब पांचों लड़कों का जो योग होगा भार का, वो क्या हो गया, दो सौ किलो हो गया, ठीक है, दो सौ किलोग्राम हो गया। और पचास किलो वाला भाग गया इसमें से, पचास किलो वाला भाग गया तो पचास घटा दीजिए इसमें से, पचास घटा दिए तो कितना हो जाएगा, डेढ़ सौ हो जाएगा।
अब डेढ़ सौ है, अब डेढ़ सौ कितने लड़कों का है, एक तो भाग गया, पांच में से क्या हो गए चार, पांच में से क्या हो गए चार। अब चार का निकालना होगा हमको, तो चार का निकालना होगा तो डेढ़ सौ बटा चार कर देंगे, यही वाला तरीका, तो डेढ़ सौ बटा चार कर देंगे तो ये क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा सैंतीस दशमलव पांच किलोग्राम, यानी ऑप्शन बी जो होगा ये आपका आंसर हो जाएगा। तो ये भी बड़ा मजेदार क्वेश्चन था, बस वही एक भाग रहा है तो पांच को चार कर देंगे उसी को, ये ये सब इसमें ध्यान रखने वाली चीज है। क्वेश्चन टफ नहीं होते हैं, क्वेश्चन बड़ी मजेदार होते हैं, ठीक है। तो ये था हमारा आखिरी क्वेश्चन। अब जो लोग चैनल पे नए होंगे हमारा ये सब देख लीजिए, ये सब चीज प्लेटफॉर्म पे भी हम लोग हैं, वहां पे आप हमसे जुड़ सकते हैं, हमसे कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं, इंटरेक्ट कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, आप लोग कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो जो लोग चैनल पे नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और ये आप सब देख लेंगे, और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी है और अबाउट सेक्शन में भी है। चलिए अब मिलेंगे आपसे हम अगले वीडियो में फिर से दस क्वेश्चन के साथ। जो लोग चैनल पे नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करते हैं। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye and thank you, जय हिंद।